तुम्हें तब तक कोई नहीं हो रा सकता जब तक तुम अपने आप से ना हर जाओ तो उसे भी लेके देखेंगे कैसा लगता है कैसा हिसाब किताब उसका review करेंगे तो हम लोग चल पड़े थे एक सफर के लिए लेकिन क्या पता था इतनी गर्मी में हमारा काम नहीं हो पाएगा दोस्तो लेकिन असली मज़ा तभी है जब आप जैसी कंडिजने हो उनका मज़ा ले पाएगा तो हम लोग ने गर्मी से बचने के लिए सबसे पहले जूस पिया ठीक है गन्ये के जूस तना ठंडा था बिलकुल मज़ा आ ठीक है सर और इस तरीके से देखिए गन्ये का जूस निकाला जा रहा था फिर हम चल पड़े सीधे लेक रास समोसे की तरफ जो बहुत ज़्यादा फेमस है वहाँ पर भीड इतनी ज़्यादा थी कि लोग एक गंटे से लाइन लगाया हुए थे साथ रुपए का समोसा था बहुत ही मशक्कत के बाद हमें वो समोसा मिल पाया लेकिन फानली समोसा हम लोग ने भीड में घुसके ले लिया और उसके क्योंकि फेमस था लेना ही था अब इतनी दूर गया थे और लेने के बाद क्या रहा आनुबा वह आपको बताते है तो ब बहुत जादा पर लेना चाहें तो देके संत्र मेले काफी क्रिस्पी और काफी घंसा लगा तो पीड़े ट्रक बगड़ा निकला कर इसे देखे तो काफी क्रिस्पी समोसा थे कितनी आसानी तर फूट रहा है और इसके अंदर अगर अबाल करें तो मिट्च बगड़ा भी वही है तो बिस्तों नाम क्या काड़ेगा तो आप यह चार केवल साथ रूपार यह समोता इसमें दिक्कत केवाल यही ती भीड़ बहुत थी और लेने के लिए महर बहुत जादा करनी पड़िए ठीक है तर बहुत जादा टेस्टी है तो पिलहर का यह लेक राज के शमोता आप भी अगर जाएं तो साथ रूपय के कियों समुथा हाँ धुड़ी तर खड़ा होना पड़ेगा वीड़ जाथ आपने वीडियों के देखिया चलिए मिज़े ले लेटें फिर आपके मिल परें परें लोगे है इस देशी की फैनी अपनिया हो री है देशी देशी ना फोल्या कर छोड़ी रहे है अगर अगर पर ठीक है बिट्टू थोड़ी ती दो है धूब में ज्यादा परिशान दिखा रहा है दिकाई देह रही है तेकि चलिए फैनली काफी अच्छा रहा बाकी समोसों की बात करें तो बहुत ज्यादा टेस्टी समोसे आप भी जाके खा सकते हैं केवल सात रुपए में हैं हाँ भीड़ आपने देख ली थी बहुत ज्यादा दी चलिए फिर मिलते एक नए ब्लाग पर सब्सक्राइब जिरू कर लिए तब तक के लिए जैह